Hello students, Study Focus में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम सेवन्थ क्लास साइंस का थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है Fibre To Fabric. फाइबर होता है रेशा और फैब्रिक होता है कपड़ा। हमने सिक्स क्लास में ये पढ़ा था कि जो फाइबर्स होते हैं, जो रेशे होते हैं, वो हमें दो सोर्सेज से मिलते हैं, दो जगह से मिलते हैं। एक होता है नेचुरल सोर्स और एक होता है आर्टिफिशियल या फिर सिंथेटिक सोर्स। ठीक है, एक नेचुरल फाइबर्स होते हैं और एक सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं। नेचुरल फाइबर्स हमें मिलते हैं नेचर से, जैसे कि प्लांट्स और एनिमल से जितने भी रेशे हमें मिलते हैं वो होते हैं नेचुरल फाइबर्स। ठीक है, और सिंथेटिक फाइबर्स कौन से फाइबर्स होते हैं? ऐसे फाइबर्स जिनको हम केमिकल्स के द्वारा प्रोसेसिंग करके लैब्स या फिर फैक्ट्री में बनाते हैं, वो होते हैं सिंथेटिक फाइबर, जिन्हें हम मैन मेड भी कहते हैं। ठीक है, तो अब आपने इसके साथ में ये भी पढ़ा था कि जो फाइबर्स होते हैं, बहुत सारे फाइबर्स, बहुत सारे रेशे आपस में मिल, आपस में जुड़कर क्या बनाते हैं, एक थ्रेड बनाते हैं। ठीक है, थ्रेड होता है धागा या फिर यान बनाते हैं, यान जो ऊनी धागा होता है। तो बहुत सारे रेशे आपस में जुड़कर क्या बनाते हैं, यान बनाते हैं या थ्रेड बनाते हैं। और बहुत सारे थ्रेड, बहुत सारे थ्रेड आपस में मिलके फैब्रिक बना देते हैं। कैसे होती है प्रोसेस? बहुत सारे फाइबर्स आपस में मिलके थ्रेड बनाएंगे और बहुत सारे थ्रेड आपस में मिलके फिर फैब्रिक बनाते हैं। तो हम जो है इस चैप्टर में अच्छे से जानेंगे कि रेशों से फैब्रिक यानी कि रेशों से कपड़ा कैसे बनता है। ठीक है, फाइबर से फैब्रिक जो है वो किस तरह से बनाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। In class six you have learned about some fibres obtained from plants. तो आपने सिक्स क्लास में ये पढ़ा था कि हमें कुछ एक जो फाइबर्स हैं वो हमें प्लांट्स से मिलते हैं। जैसे प्लांट से मिलने वाले फाइबर्स कौन कौन से हैं? Cotton and jute. Cotton and jute जो है वो हमें प्लांट से मिलते हैं, तो ये प्लांट्स प्लांट्स से मिलने वाले फाइबर हैं। You also learn that wool and silk fibres are obtained from animal. आपने ये भी पढ़ा था कि जो वूल होती है और जो सिल्क होता है, जो रेशम होता है, ये हमें एनिमल से मिलते हैं। तो एनिमल से मिलने वाले फाइबर्स हैं wool and silk. Wool is obtained from the fleece, hair of sheep और Yak. तो जो वूल है, जो ऊन है, वो हमें कहाँ से मिलती है? फ्लीस ऑफ Sheep या फिर Yak से मिलती है। फ्लीस क्या होती है? जब हम Sheep के बालों को काटते हैं तो जो बालों की पतली लेयर, जो हमारे पास बालों की लेयर बच जाती है, वो होती है फ्लीस। यानी कि जो भेड़ और Yak के जो बाल होते हैं उनसे हमें ऊन मिलती है। Silk fibres come from cocoons of silk moth. Silk fibre यानी कि जो रेशम के रेशे होते हैं वो हमें सिल्क मॉथ के कोकून से मिलते हैं। सिल्क मॉथ होता है जो रेशम का कीड़ा होता है, रेशम के कीड़े का जो कोकून्स होता है उससे हमें रेशम के रेशे मिलते हैं। Do you know which part of the sheep's body yields fibre? क्या आपको पता है कि जो Sheep है, जो भेड़ होती है, उसकी बॉडी का कौन सा पार्ट जो है वो हमें फाइबर्स देता है? यील्ड होता है प्रोड्यूस करना, पैदा करना, यानी कि जो Sheep है, Sheep की बॉडी का कौन सा पार्ट जो है वो ऊन बनाएगा।
Are you aware how these fibres are converted into the woollen yarn that we buy from the market to knit sweaters? और क्या आपको पता है कि जो हम मार्केट से ख़रीद के स्वेटर बनाने के लिए जो मार्केट से ऊनी धागा ख़रीद के लाते हैं, तो ये जो ऊनी धागा है, ये जो वूलन यार्न है, फाइबर से, रेशों से ये कैसे बनाया जाता है, ठीक है। Do you have any idea how silk fibres are made into silk which is woven into saris? और क्या आपको ये पता है कि जो सिल्क फाइबर होते हैं, रेशम के रेश जो रेशम के फाइबर्स होते हैं उनसे रेशम कैसे बनाया जाता है और फिर इस रेशम से जो साड़ी बनाई जाती है, ठीक है। तो आपको क्या ये सारी चीज़ें पता है? In this chapter we shall try to find answer to this question. तो जितने भी ये क्वेश्चंस हैं, हम इस चैप्टर में इन क्वेश्चंस के आंसर का पता लगाने की कोशिश करेंगे। हम ये पता लगाएंगे कि कैसे रेशों से धागा और फिर धागों से कपड़ा बनाया जाता है। Animal fibres, wool and silk. तो हमने पढ़ा प्लांट फाइबर। प्लांट फाइबर कौन कौन से हैं? Cotton and jute. Animal fibre कौन से हैं? वूल एंड सिल्क जो है वो एनिमल फाइबर हैं। नेक्स्ट है वूल, ऊन, ठीक है। Wool comes from sheep, goat, yak and some other animal. तो वूल हमें कहाँ से मिलती है? वूल यील्डिंग एनिमल कौन से हैं? Sheep, गोट एंड याक जो है वो वूल यील्डिंग एनिमल है। These wool yielding animals bear hair on their body. अब ये जो वूल यील्डिंग मीन्स जो ऊन देने वाले जो एनिमल्स होते हैं, तो ये जो ऊन देने वाले एनिमल्स होते हैं इनकी बॉडी के ऊपर बाल होते हैं, हेयर होते हैं। Do you know why these animals have a thick coat of hair? Coat होता है एक परत, ठीक है, एक कवर। तो क्या आपको पता है ये जो एनिमल्स होते हैं, ऊन देने वाले जो एनिमल्स होते हैं, इनकी बॉडी के ऊपर एक मोटी बालों की लेयर क्यों होती है? थिक होता है मोटा, तो इनकी बॉडी के ऊपर एक मोटी लेयर क्यों होती है बालों की? Hair trap a lot of air. तो जो बाल है वो क्या करते हैं, वो बहुत सारी हवा को पकड़ लेते हैं, ठीक है। हेयर जो है वो एयर को पकड़ लेते हैं। Air is a poor conductor of heat. Poor conductor होता है, कंडक्टर मीन्स एक ऐसी चीज़ जो किसी और चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाती है। तो poor conductor of heat, heat होती है गर्मी, जो गर्माइश होती है, ठीक है। तो हवा क्या करती है, हवा जो है वो पुअर कंडक्टर है हीट की। तो ये जो है ये हीट को, यानी कि जो एनिमल है, एनिमल की बॉडी के ऊपर क्या है, हेयर्स हैं, तो उन हेयर्स में हवा ट्रैप हो जाती है। अभी हवा जो है वो पुअर कंडक्टर है, तो जो एनिमल की बॉडी के अंदर जो भी गर्मी है, एनिमल की बॉडी के अंदर जो गर्माइश है, उसको ये बाहर नहीं जाने देती। क्यों? क्योंकि जो एयर है जो बालों में ट्रैप होती है वो पुअर कंडक्टर होती है हीट की। As you would learn in chapter four, तो आप चैप्टर फोर में हीट के बारे में पढ़ोगे कि क्या होती है। So hair keeps this animal warm. तो ये जो हेयर्स होते हैं एनिमल की बॉडी के ऊपर, ये जो बाल होते हैं, ये क्या करते हैं, इनका क्या काम होता है, ये एनिमल को वार्म रखते हैं। What is the function of hair in animals body? Hair keeps the animal warm. Warm होता है गर्म रखना, तो वो एनिमल को गर्म रखता है। Wool is derive from these hair fibre. और ये जो हेयरी फाइबर्स हैं, ये जो एनिमल की बॉडी के ऊपर बाल होते हैं, इन्हीं से जो है हमें ऊन मिलती है।
डिराइव्ड होता है प्राप्त करना, ठीक है। तो हम इन्हीं फाइबर से ऊन को लेते हैं। एक्टिविटी 3.1 है, feel the hair on your body and arms and those on your head. तो आपकी बॉडी के ऊपर जो बाल हैं, सिर के ऊपर जो बाल हैं या फिर जो बाजुओं के बाल हैं, आप उनको टच कीजिए और उनको फील कीजिए। Do you find any difference? तो क्या आपको कोई अंतर दिखता है कि बालों में अलग कुछ फ़र्क है? Which one seems coarse and which one is soft. Coarse होता है जो थोड़ा सख्त होता है, जो थोड़ा कड़क होता है, ठीक है, और सॉफ्ट होता है मुलायम, नरम, ठीक है। तो आप देखोगे कि आपके जो सिर के बाल हैं, जो आपके बाजुओं के बाल हैं और जो आपकी दाढ़ी के बाल हैं, इनमें थोड़ा अंतर है। जो आपकी दाढ़ी के बाल होते हैं वो थोड़े कोर्स होते हैं, यानी कि थोड़े से सख्त होते हैं, और जो आपके बाजुओं के बाल हैं वो थोड़े मुलायम से होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। Like us the hairy skin of the sheep has two types of fibres that form its fleece. अब हमारी, हमें, हमने देखा कि दो तरह के बाल जो है हमें प्रेजेंट होते हैं। हमारी जो बाजुओं के बाल होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं और जो हमारी दाढ़ी या जो सिर के बाल होते हैं वो थोड़े सख्त से होते हैं। तो उसी तरह जो एनिमल्स होते हैं, एनिमल्स में भी जो Sheep होती हैं, Sheep के जो बाल हैं वो भी दो तरह के होते हैं। Sheep के फाइबर्स दो तरह के होते हैं, the coarse beard hair and the fine soft under hair close to the skin. दो तरह के हेयर हैं, कोर्स बियर्ड हेयर यानी कि जो बियर्ड की तरह, दाढ़ी की तरह जो थोड़े सख्त बाल हैं वो, और दूसरे हैं फाइन सॉफ्ट अंडर हेयर जो अंदर की तरफ को स्किन के साथ में लगते हुए जो अंदर की तरफ को सॉफ्ट हेयर होते हैं वो। The fine hair provide the fibres for making wool. अब ये जो सॉफ्ट अंडर हेयर हैं जो अंदर की तरफ को प्रेजेंट है एनिमल के, वो जो फाइन हेयर है वो हमें, उनसे हमें क्या मिलता है, वूल मिलती है। मतलब ये जो अंडर हेयर होते हैं, सॉफ्ट अंडर हेयर, इन्हीं से हम वूल बनाते हैं, इन्हीं से हमें वूल मिलती है। Some breeds of sheep possess only fine under hair. Breeds होती है जो नस्ल होती है, ठीक है, अलग अलग नस्लों के होते हैं एनिमल। तो Sheep की कुछ एक ऐसी नस्ल्स होती हैं जिनमें सिर्फ जो फाइन अंडर हेयर होते हैं वही प्रेजेंट होते हैं। Their parents are specially chosen to give birth to sheep which have only soft under hair. अब होता क्या है, ये जो ब्रीड्स होती हैं जिनके पास सिर्फ सॉफ्ट अंडर हेयर ही होते हैं, तो इनके पेरेंट्स को चूज़ किया जाता है, ठीक है। इनके पेरेंट्स को क्या किया जाता है, चूज़ किया जाता है। मतलब हम चाहते हैं कि हमारे जो भेड़ का बच्चा है उसमें जो है वो बहुत ही अच्छे सॉफ्ट हेयर हों, तो हम क्या करेंगे, हम उसके पेरेंट्स को, यानी कि जो उसकी मदर है, उसकी फादर है, तो उसको हम चूज़ करेंगे। मतलब जैसे मदर और फादर में करेक्टर्स होंगे तो वैसे ही करेक्टर हमारे बच्चे में आएंगे, तो हम उन दोनों को क्या करेंगे, चूज़ करते हैं, सिलेक्ट करते हैं और फिर उनकी क्रॉसिंग कराते हैं, रिप्रोडक्शन करवाते हैं, और फिर जब उनका बच्चा होता है तो बच्चे में क्या होता है, वैसे ही करेक्टर्स आते हैं जैसे हमें चाहिए, ठीक है। तो this process of selecting parents for obtaining Special characters in their offsprings such as soft under hair in sheep is termed as selective breeding. But is selective breeding? Selective breeding में हम सिलेक्ट करते हैं पेरेंट्स को, ब्रीडिंग यानी कि रिप्रोडक्शन, तो हम रिप्रोडक्शन जो है वो सिलेक्ट करके कर रहे हैं। ऑफस्प्रिंग्स होते हैं जो बच्चे होते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम दो पेरेंट्स को, मदर और फादर को जो है वो सिलेक्ट करेंगे। हम चाहते हैं कि हमारे जो आगे बच्चा होगा उसमें जो है वो ऐसे करेक्टर्स हो, तो वैसे ही करेक्टर वाले हम पेरेंट्स जो है उनको सिलेक्ट करेंगे, फिर उनकी रिप्रोडक्शन करवाएंगे, उनसे बच्चे पैदा कराएंगे और जो बच्चे होंगे उनमें फिर वैसे ही करेक्टर्स होंगे जो हमें चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने पेरेंट्स को हमने सेलेक्ट किया, हमने सेलेक्ट किया पेरेंट्स को, तो इसीलिए इसको कहते हैं selective breeding. But is selective breeding? The process of selecting parents for obtaining special characters in their offsprings such as soft under hair in sheep is termed as selective breeding. तो ये होती है सिलेक्टिव ब्रीडिंग। यहाँ पे आप फिगर में देखिए, यहाँ पे जो है वो आपको एक शीप की ब्रीड दिखाई गई है, ठीक है। तो इसमें जो है वो अच्छी तरह से ग्रोथ हुई है हेयर्स की। Animals that yield wool, अब ऐसे कौन से एनिमल हैं जो ऊन देते हैं, ठीक है, जो ऊन बनाते हैं। Several breeds of sheep are found in different parts of our country. अब हमारी कंट्री के, हमारे देश के अलग अलग जगह पे, अलग अलग रीजन्स में भेड़ों की बहुत तरह की नस्लें पाई जाती हैं। टेबल 3.1 में आप देख सकते हैं। However the fleece of sheep is not the only source of wool. अब बोला कि जो शीप है, सिर्फ शीप से ही हमें ऊन नहीं मिलती है, जो शीप की फ्लीस होती है, जो शीप के बाल होते हैं, वहीं से हमें ऊन नहीं मिलती। Though wool is commonly available in the market is sheep wool. यद्यपि जो मार्केट से हमें ऊन लाते हैं, मार्केट से जो हमें ऊन मिलती है वो ज़्यादातर जो होती है वो शीप की वूल ही होती है। बट एनिमल, बट जो शीप है, शीप से ही हमें ऊन नहीं मिलती, और भी ऐसे एनिमल्स हैं जिनसे हमें वूल मिलती है। Yak wool is common in Tibet and Ladakh. अब याक आपने नाम सुना है, याक जो है वो कहाँ पे कॉमन होता है? तिब्बत और लद्दाख में याक की जो वूल होती है, याक की जो ऊन होती है वो कॉमन होती है, ठीक है, वहाँ पे इसकी ऊन पाई जाती है। Angora wool is obtained from Angora goats. अब अंगोरा वूल एक जो है ये भी एक ब्रीड है Angora goat, ठीक है, तो Angora goat से हमें मिलती है अंगोरा वूल। और ये कहाँ पे पाई जाती है? Found in hilly region such as Jammu and Kashmir. और जो पहाड़ी इलाके होते हैं जैसे जम्मू और कश्मीर के जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे ये अंगोरा गोट्स पाई जाती है और इससे हमें मिलती है अंगोरा वूल। तो आपने ये याद रखना है कि जो याक वूल होती है, याक से मिलने वाली जो वूल होती है वो कहाँ पे ज़्यादातर कॉमन है? तिब्बत और लद्दाख में याक की वूल पाई जाती है, ठीक है। Angora goat जो है जिनसे हमें अंगोरा वूल मिलती है वो कहाँ पे पाई जाती हैं? तो वो hilly regions of Jammu and Kashmir, ठीक है, तो वो ऐसी जगह पे पाई जाती हैं, हिली रीजन्स में पाई जाती है। तो आपने ये याद रखनी, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, पूछ लेते हैं एग्जाम में कि जो अंगोरा गोट्स है तो अंगोरा गोट्स से जो हमें अंगोरा वूल मिलती है वो Angora goat कहाँ पाई जाती है? तो वो hilly regions of Jammu and Kashmir में पाई जाती है। और याक के से मिलने वाली जो ऊन है वो तिब्बत और लद्दाख में कॉमन है।
Wool is also obtained from goat hair. तो जो वूल है वो हमें गोट हेयर से, बकरी के हेयर से भी मिलती है। The under fur of Kashmiri goat is soft. कौन सी कश्मीरी गोट, जो कश्मीरी गोट होती है उसके जो अंडर हेयर, अंडर फर होते हैं, फर होते हैं जो सॉफ्ट मुलायम से छोटे छोटे जो मुलायम से फर होते हैं, जो छोटे हेयर्स होते हैं उनको बोलते हैं फर, ठीक है। तो जो कश्मीरी गोट है उसके जो फर हैं वो भी बहुत सॉफ्ट होते हैं। It is woven into fine shawls called pashmina shawls. और इनसे क्या बनाया जाता है, इनसे बहुत ही मुलायम शॉल बनाई जाती हैं जिनको पश्मीना शॉल कहा जाता है। तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि जो पश्मीना शॉल जो हम यूज़ करते हैं वो किस, कहाँ से बनाई जाती है, किसके हेयर से बनाई जाती है, तो वो कश्मीरी गोट के सॉफ्ट अंडर फर से बनाई जाती है, ठीक है, पश्मीना शॉल। तो आपने याद रखना है कि कश्मीरी गोट जो है इसके जो सॉफ्ट अंडर फर होते हैं उनसे पश्मीना शॉल बनाई जाती है। The fur hair on the body of camels is also used as wool, ठीक है। तो आप जो है 3.5 फिगर में भी देख सकते हैं, Camel यानी कि जो ऊँट की बॉडी के ऊपर जो हो, फर होते हैं, जो हेयर होते हैं, उनसे भी हमें वूल मिलती है। Llama and alpaca found in South America also yield wool, ठीक है। तो साउथ अमेरिका में लामा एंड Alpaca जो है ये भी जो है वो एक ब्रीड्स हैं Camel की, ठीक है। तो लामा एंड Alpaca जो है ये एनिमल्स, इनसे भी हमें ऊन मिलती है और ये कहाँ पे पाए जाते हैं, साउथ अमेरिका में। तो आपने याद रखना है llama and and llama and alpaca जिनसे हमें ऊन मिलती है वो कहाँ पे पाए जाते हैं, साउथ अमेरिका में पाए जाते हैं। आप नीचे फिगर में यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग एनिमल्स जो हैं जिनसे हमें ऊन मिलती है। Yak है, लामा है, Camel है, ठीक है, Alpaca है, इसी तरह Angora goat है, गोट है। तो यहाँ पे आप डिफरेंट एनिमल को देख सकते हैं और आप देख सकते हैं कि इनकी बॉडी के ऊपर कितनी अच्छी तरह से जो है वो ग्रोथ हुई है हेयर्स की, और इनके हेयर्स जो है वो हम कहाँ यूज़ करते हैं, वूल बनाने में यूज़ करते हैं। एक्टिविटी 3.2 है, collect pictures of some animals whose hair is used as wool. तो आपने ऐसे एनिमल्स की फ़ोटो को कलेक्ट करना है, इकट्ठा करना है जिनसे हमें ऊन मिलती है। Stick them in your scrap book, और उनको हमने अपनी स्क्रैप बुक में चिपका देना है। If you are unable to get pictures try and draw them from the ones given in this book. अगर आपको उनकी पिक्चर्स नहीं मिल पा रही हैं तो आप यहीं जो है वो बुक में से इनकी डायग्राम्स को देख के अपनी बुक में नोट कर सकते हो, ड्रॉ कर सकते हो। Find out find out words for sheep, goat, camel and yak in your local language and also in other languages of our country. Local language होती है जो आपके आसपास, जो आपके एरिया में बोली जाने वाली जो बोली होती है, जो भाषा होती है, ठीक है। तो आपने पता लगाना है कि ये जो Sheep, Goat और Camel जो है, Yak जो है, इनको आपके लोकल एरिया में किस नाम से जाना जाता है। तो आपने उन नाम को, जो कॉमन नेम है, जो लोकल नेम है, उनको जानने की कोशिश करनी है एंड ऑल्सो अदर लैंग्वेज, ठीक है। और देश के अलग अलग रीजन्स में अलग अलग भाषा में बोलने वाले नाम जो है वो उनके बारे में भी आपने पता करना है कि अलग अलग जगह पे इन एनिमल्स को किस नाम से जाना जाता है। एक्टिविटी 3.3 है, Procure outline maps of India and the world. Procure होता है खरीदना, तो आपने भारत और जो वर्ल्ड है उनके मैप को खरीद के लाना है। Find out and mark the places on the map where you find animals that provide wool. अब आपने क्या किया, आपने जो है वो मैप ले आए, ठीक है, तो अब मैप मैप में आपने मार्क करना है, ऐसी जगह को मार्क करना है जहाँ पे ऐसे एनिमल्स पाए जाते हैं जिनसे हमें ऊन मिलती है, ठीक है। ऐसे एनिमल जिनसे हमें ऊन मिलती है वो एनिमल कहाँ पे पाए जाते हैं वो आपने मार्क करना है मैप के ऊपर। Use different colours to denote the location for different wool yielding animal. और हर एक एनिमल के लिए अलग अलग जगह पे पाए जाने वाले एनिमल के लिए आपने हर बार अलग अलग कलर का जो है वो यूज़ करना है। From fibres to wool. Fibres to wool means जो रेशे हैं, रेशों से ऊन कैसे बनाई जाएगी वो अब हम यहाँ पे देखेंगे। For obtaining wool sheep are reared. तो ऊन प्राप्त करने के लिए, ऊन लेने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, शीप को रियर करना पड़ता है। रियर होता है पालना, उसका पालन पोषण करना, उसकी देखभाल करना। तो हम क्या करेंगे, पहले ऊन अगर हमें चाहिए तो हम शीप को या फिर ऐसे एनिमल को पालेंगे, उनको देखभाल करेंगे जिनसे हमें ऊन मिलती है। Their hair is cut and processed into wool. फिर उनके बालों को काट दिया जाता है और उनकी प्रोसेसिंग की जाती है और फिर उनसे ऊन बनाई बनाई जाती है। Let us learn about this process. तो आइए अब हम इस प्रोसेस के बारे में जानते हैं। Rearing and breeding of sheep. Rearing होता है पालन पोषण करना, उसको किसी चीज़ की, किसी की देखभाल करना। ब्रीडिंग होता है रिप्रोडक्शन करना, ठीक है, ब्रीडिंग यानी कि रिप्रोडक्शन करना, बच्चे पैदा कराना। If you travel to the hills in Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttaranchal, Arunachal Pradesh and Sikkim और the plains of Haryana, Punjab, Rajasthan and Gujarat, ठीक है, तो अगर आप ट्रैवल करो, अगर आप इन रीजन से ट्रैवल करो, जैसे जो पहाड़ी इलाके हैं, जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तरांचल जिसे अब उत्तराखंड कहते हैं, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, और जो प्लेन्स इलाके हैं जो हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और गुजरात के जो प्लेन इलाके हैं, अगर आप इनसे ट्रैवल करो, यहाँ जाओ, तो you can see shepherds taking their herds of sheep for grazing. तो आप जो है शेफर्स होते हैं, जो गडरिए होते हैं, जो चरवाहे होते हैं, जो अपने जानवरों को चराने के लिए एक जगह से दूसरी जगह तक घूमते रहते हैं, तो आप जो है वो उन चरवाहों को देख सकते हो अपने शीप के, भेड़ों के झुंड के साथ। हर्ड्स होता है झुंड, ठीक है, तो आप उन चरवाहों को भेड़ों के झुंड के साथ जो है वो उनको चराते हुए देख सकते हो। Sheep are herbivores and prefer grass and leaves. Herbivores आपने पढ़ा है, क्या होते हैं हर्बीवोर्स? ऐसे एनिमल जो प्लांट्स या फिर प्लांट प्रोडक्ट्स को खाते हैं। Animals which eat only plants and plant products are herbivores. तो शीप जो है वो हर्बीवोर्स है और ये प्रेफर करती है ग्रास एंड लीव्स को, प्रेफर होता है वो तरजीह देती है, यानी कि वो पहले किसे खाती है, प्रेफर यानी कि किस चीज़ को पहले चूज़ करना, तो वो घास और लीव्स को ज़्यादा प्रेफर करती है। Apart from grazing sheep, rearers also feed them on a mixture of pulses, corn, jowar, oil cakes, ठीक है। तो अब चराने के साथ साथ में जो रियरर होता है, जो पालने वाला होता है, रियरर यानी कि जो पालेगा भेड़ को, तो जो भेड़ें होती हैं उनको ग्रेजिंग यानी कि चराना, तो चराने के अलावा जो पालने वाला होता है वो उनको और भी चीज़ें खिलाता है, जैसे मिक्सचर ऑफ पल्सेस, ठीक है, दालें, कॉर्न जो ज्वार होता है, ऑयल केक, ठीक है, ऑयल केक खिलाता है। ऑयल केक क्या होता है, जैसे हम किसी चीज़ से तेल निकाल के तेल निकालते हैं, जो चीज़ फिर बाद में बच जाती है तो वो होता है ऑयल केक। जिस जैसे हम सरसों के बीज से तेल निकालते हैं तो फिर सरसों के तेल निकालने के बाद जो बीज का जो पोर्शन बच जाता है, जो पार्ट बच जाता है, वो होता है oil cake. Material left after taking out oil from seeds. तो भेड़ों को चराने के अलावा हम उन्हें और भी चीज़ें जो है वो खिलाते हैं, बहुत सारी चीज़ें, एंड मिनरल्स, और मिनरल्स भी खिलाते हैं। In winter sheep are kept indoors and fed on leaves, grains and dry fodder. Indoors होता है घर के अंदर, आउटडोर होता है घर के बाहर, इंडोर होता है घर के अंदर। तो सर्दियों में क्या होता है, सर्दियों में हम अपनी जो भेड़ें होती हैं उनको घर के अंदर ही रखते हैं और उनको पत्तियाँ, घास, अनाज के दाने और जो सूखी घास होती है, फॉडर होता है चारा, जो सूखा चारा होता है, जो सूखी घास होती है वो खिलाते हैं। Sheep are reared in many parts of our country for wool. अब ऊन लेने के लिए अलग अलग हमारे जो कंट्री, हमारे देश के अलग अलग रीजन्स में भेड़ों को पाला जाता है ताकि उनसे ऊन मिल सके। Table 3.1 gives the names of some breeds of sheep reared in our country for producing wool. अब three point table three point one table में दिया गया है कि हमारे देश के अलग अलग रीजन्स में जो अलग अलग ब्रीड्स हैं, अलग अलग जो भेड़ों की नस्लें हैं उनके बारे में दिया गया है जिनसे हमें ऊन मिलती है। The quality and texture of the fibres obtained from them is also indicated in the table. Quality होता है कि किस तरह की उनकी गुणवत्ता है, वो ऊन कैसी है, अच्छी क्वालिटी की है, अच्छी क्वालिटी की है या नहीं है, ठीक है। टेक्सचर होता है जो उसकी बनावट होती है, किस तरह से वो है ऊन, ठीक है। तो टेबल में जो है वो उसकी क्वालिटी और टेक्सचर के बारे में भी दिया गया है कि किस तरह के फाइबर जो है वो हमें उनसे मिलते हैं। Certain breeds of sheep have thick coat of hair on their body which yields good quality wool in large quantities. अब कुछ एक शीप जो होती हैं, कुछ एक शीप जो होती हैं जिनकी जो नस्लें होती हैं उनकी बॉडी के ऊपर बहुत मोटी लेयर होती है बालों की, ठीक होता है मोटा, ठीक है। तो उनकी जो कुछ नस्लें ऐसी होती हैं जिनकी बॉडी के ऊपर बालों की एक मोटी लेयर होती है, तो उनकी जो और वो जो ऊन होती है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की होती है, ठीक है। और वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी यानी कि बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की जो है वो ऊन देते हैं। और इन लार्ज क्वांटिटीज़, क्वांटिटीज़ होता है मात्रा, कम या ज़्यादा, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की ऊन होती है उन ब्रीड्स में और वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में वो ऊन देती हैं। As mention earlier, these sheep are selectively bred with one parent being a sheep of good breed. अब हमने ये पहले ही जान लिया है कि ऐसा क्यों है।
ठीक है, ऐसे शीप, ऐसी जो ब्रीड्स हैं वो ऐसे क्यों हैं, तो हमने पहले ही जान लिया है कि जब हम इनकी सिलेक्टिवली ब्रीडिंग करवाते हैं, हम इनके पेरेंट्स को सिलेक्ट करते हैं, जो अच्छे गुणों वाले पेरेंट्स होते हैं उनको सिलेक्ट करके हैं, फिर उनसे रिप्रोडक्शन करवा के उनका जो बच्चा होता है उसमें भी वैसे ही अच्छे गुणों वाला जो है वो बच्चा होता है। ठीक है, तो हमने उनको सिलेक्टिवली ब्रेड किया जाता है, जिनमें से जो एक पेरेंट होता है वो शीप ऑफ गुड ब्रीड, एक पेरेंट जो होता है वो बहुत ही अच्छी नस्ल का होता है। Once the reared sheep have developed a thick growth of hair, hair is shaved off from getting wool. अब जैसे ही एक बार हमने भेड़ को पाला और पाल पोस के उसको बड़ा किया और जैसे ही उसकी बॉडी के ऊपर जो है वो बालों की मोटी परत आ जाती है, मोटी लेयर आ जाती है, तो हम उसके बालों को काट देते हैं। ठीक है, शेव्ड ऑफ यानी कि उनके बालों को निकाल देते हैं फॉर गेटिंग वूल। ठीक है, ऊन पाने के लिए हम उसके बालों को फिर निकाल देते हैं। अब क्या हुआ, हमने भेड़ों को पाला, बड़ा किया, ठीक है, और उनकी बॉडी के ऊपर फिर बालों की ग्रोथ हुई, हेयर्स की ग्रोथ हुई और उन हेयर्स को हमने अलग कर लिया। अब हमारे पास हेयर आ गए, तो अब हम उनकी प्रोसेसिंग करेंगे और उनसे ऊन बनाएंगे, वूल बनाएंगे। प्रोसेसिंग फाइबर्स इनटू वूल। अब जो फाइबर्स आए, जो रेशे आए, ठीक है, जो हमारे पास हेयर आए, उनसे हम क्या बनाएंगे, ऊन बनाएंगे। The wool which is used for knitting sweaters और for wearing shawl, weaving shawls is the finished product of a long process. अब ये बहुत ही लंबी प्रोसेस के द्वारा जो है फाइबर से वूल बनाई जाती है। ठीक है, जो हेयर्स हैं, हेयर से अब जैसे जो हम निटिंग के लिए, जो हम स्वेटर बनाने के लिए मार्केट से ऊन खरीद के ले आते हैं, तो उसको फाइबर से उस ऊन को बनाने के लिए एक बहुत ही लंबी प्रोसेस जो है वो होती है, which involves the following step, जिसमें बहुत से स्टेप्स हैं। तो ये सारे स्टेप्स जो हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Some Idiann Breeds of Sheep, तो कुछ एक ब्रीड्स जो हैं वो इंडिया में वो हम देख लेते हैं जिनसे हमें ऊन मिलती है। नेम ऑफ ब्रीड है लोही, ठीक है, Lohi, quality of wool and state where found. तो यहाँ पे क्वालिटी है कि वूल की क्वालिटी क्या है, किस तरह की उसकी गुणवत्ता है और कहाँ पे वो किस स्टेट में पाई जाती है। तो जो लोही वेराइटी है, लोही ब्रीड है, वो है उसकी जो ऊन होती है वो गुड क्वालिटी की होती है। ठीक है, और ये राजस्थान और पंजाब में पाई जाती है। लोही जो ब्रीड है वो राजस्थान पंजाब में पाई जाती है और इसकी जो ऊन होती है वो गुड क्वालिटी की होती है। रामपुर बुशहर, रामपुर बुशहर जो है वो उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है और इसकी जो फ्लीस होती है वो ब्राउन कलर की होती है। तो आपने ये याद रखना है कि कौन सी ब्रीड जो है वो कहाँ पे पाई जाती है, हिमाचल प्रदेश में कौन सी पाई जाती है, उत्तर प्रदेश में कौन सी पाई जाती है, रामपुर बुशहर। नली या फिर नाली आप इसे बोल सकते हैं। तो इसकी जो ऊन होती है वो कारपेट वूल होती है, यानी कि जो हम दरी बनाने के लिए, दरी बनाने के लिए जो वूल यूज़ करते हैं वो इससे, इस ब्रीड से मिलती है। और ये कहाँ पे पाई जाती है, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब में पाई जाती है। बाखरवाल, बाखरवाल जो ब्रीड है वो होती है फॉर वूल एंड शॉल, जो हम ऊनी शॉल्स जो बनाते हैं ऊनी शॉल बनाने के लिए जो हमें ऊन मिलती है वो मिलती है बाखरवाल ब्रीड से, और ये जम्मू एंड कश्मीर में पाई जाती है। मारवाड़ी, मारवाड़ी जो है इसकी जो कोर्स बूल होती है, कोर्स यानी कि जो इसकी जो बूल होती है वो थोड़ी सख्त सी होती है और ये गुजरात में पाई जाती है। मारवाड़ी ब्रीड कहाँ पे पाई जाती है? गुजरात में। पटनवाड़ी, पटनवाड़ी जो है फॉर होजियरी एंड गुजरात। पटनवाड़ी जो है ये भी गुजरात में पाई जाती है और इसको होजियरी, होजियरी होता है जैसे जो मोजे होते हैं, मोजे की तरह जो दूसरी चीज़ें होती हैं तो उन चीज़ों को बनाने के लिए हम इस ऊन का यूज़ करते हैं। तो इस तरह से आपने ये याद रखना है कि इंपॉर्टेंट कभी-कभी पूछ लेते हैं कि रामपुर बुशहर जो है वो ब्रीड कहाँ पे पाई जाती है, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश में पाई जाती है, या फिर जो लोही है जिसकी गुड क्वालिटी वूल होती है वो राजस्थान पंजाब में पाई जाती है, ठीक है। या फिर जो कारपेट वूल होती है वो हमें कौन सी ब्रीड से मिलती है, नली से मिलती है। पटनवाड़ी जिसे हम मोजे बनाते हैं, मोजों से बनी हुई चीज़ें जो होती हैं वो हमें कौन सी ब्रीड से मिलती है, तो ये आपने याद रखना है कि गुजरात में जो पटनवाड़ी होती है उससे ऐसी चीज़ें बनाई जाती हैं। तो इस वीडियो में आज हम इतना ही पढ़ेंगे। अगर आपको कोई क्वेरीज रह गई हैं इस चैप्टर से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो आप इसे लाइक Share And Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।